हेलो दोस्तों, नमस्कार, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आज का वीडियो सेशन जो है काफ़ी अच्छा होने वाला है। आज हम बात करेंगे टेरा लूना क्यों डंप हुआ और पेग फंड क्या होता है। ये दो क्वेश्चन है और दो क्वेश्चन बहुत ज़रूरी है आपको समझना, क्योंकि आने वाले आगे समय में बहुत सारा प्रोजेक्ट इस तरीके से है और उनमें भी ये घटना हो सकती है जो आज टेरा लूना में हुआ है और जो यूएफटी के साथ हुआ है। पूरा LFG Luna foundation guard जितना भी सब ध्वस्त हो चुका है और कई बिलियन डॉलर आज सब ख़त्म, मिट्टी में मिल चुका महज 48 घंटे के अंदर अंदर। वैसे तो 24 घंटे में ही ख़त्म हो चुका था, लेकिन थोड़ा अभी तड़प रहा है जैसे, ठीक है, कभी-कभी दिख जाता है। जो एक सौ चौंसठ, सॉरी, एक सौ उन्नीस, बीस, सत्तर, अस्सी और लेटेस्ट में चौंसठ डॉलर चल रहा था और आज वो एक डॉलर भी नहीं है, हाफ डॉलर भी नहीं है, हाफ का हाफ डॉलर भी नहीं है। इवन पॉइंट की बात चार जीरो पाँच जीरो लगा रहे हैं तब जाके उसकी प्राइस कैलकुलेट हो रही है। तो मतलब जीरो, एक लाख रुपए शायद दस रुपये भी आज लोगों का नहीं बचा हुआ है। तो इस सिलसिले में ये वीडियो है, पेग फंड क्या होते हैं, लूना क्यों डंप हुआ, इसकी सारी चर्चा हम डिटेल में देने वाले हैं। और आगे इसके लिए अलर्ट रहिए क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है। और पूरा मार्केट का सेंटीमेंट समझिए, जब पूरी मार्केट अगर डाउन आती है तो फिर आपको जो लगता है कि हाँ कुछ कॉइन है पहले प्रोग्रेस करते हैं, कुछ शेयर पहले जा सकते हैं, तो आप उसमें डाल सकते हैं। लेकिन मार्केट का कोई एक ही मूवमेंट है और उसमें कोई एक प्रोजेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा नब्बे परसेंट पंचानवे परसेंट गिर रहा है, मतलब तीस परसेंट तो समझ में आते हैं, चालीस परसेंट भी समझ में आते हैं, लेकिन सब कुछ डाउन हो, पूरी मार्केट डाउन हो, तब कोई प्रोजेक्ट चालीस परसेंट डाउन हो तो समझ में आता है। लेकिन मार्केट पूरी तीस परसेंट चालीस परसेंट पे है और एक ऐसा प्रोजेक्ट जो अस्सी परसेंट आ गया डाउन होके, नब्बे परसेंट पंचानवे परसेंट नाइन्टी सेवन परसेंट आ गया, तो फिर संभल जाइए, वहाँ पे नए पैसे मत डालिए, नहीं तो वो हो जाएगा जीरो। तो आगे आने वाले समय में इस तरह से घटना हो सकती है और आप इसके लिए रेडी रहें। हम पूरी इंडस्ट्री को ख़राब नहीं बोल सकते, किसी एक का मैकेनिज्म कैसे फेल होता है इस पर अमल करने का बात है। पेग फंड क्या है, पैसे कैसे एडजस्ट हो, होते हैं, मार्केट कैप कैसे शो होता है, इसी बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलिए हम ले चलते हैं स्क्रीनशॉट की तरफ मोबाइल में, और यहाँ पर पूरा कैलकुलेशन हम आप दिखाएंगे। हमारे पास दोस्तों डिजिटल बोर्ड नहीं है, लेकिन हम कोशिश करके पूरा आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स हम यहाँ कुछ पेपर में इनका स्ट्रक्चर समझेंगे। लूना ने, लूना का जो स्ट्रक्चर है पूरा किस तरह से फेलियर हुआ। तो देखिए, सपोज that Luna एक बिलियन सप्लाई है, मतलब अभी आप मान लीजिए कि लूना एक बिलियन सप्लाई है, पहले वाली सप्लाई या अभी वाली सप्लाई भूल जाइए। अभी पर हम एज्यूम करते हैं कि लूना एक बिलियन सप्लाई है। अब इसका मार्केट कैप बढ़ेगा। तो जाहिर सी बात है मार्केट कैप बढ़ेगा तो पहले तुरंत तो पूरा सेल नहीं करेंगे, थोड़ा थोड़ा मार्केट में उतारेंगे और सेल करेंगे। और जैसे जैसे क्रिप्टो का एक नॉर्मली प्रमोशन होता है, जैसे सभी कंपनियों का प्रमोशन होता है, ठीक है। अब ये ब्लॉकचेन में कितना योगदान करते हैं और इंडस्ट्री में कितना, इस पूरे क्रिप्टो इंडस्ट्री में इनका योगदान कितना है, ट्रांसपेरेंट बिजनेस में कितना इनका मीडिएटर का काम कर रहे हैं, वो अलग मैटर है। लेकिन इनका मार्केट कैप, क्योंकि देखो किसी भी कंपनी का अपना पूरा का पूरा उसका एक मार्केट कैप बनता है, सिर्फ एसेट का ही नहीं मार्केट कैप, उनके ग्रोथ का और वो उनका योगदान क्या है, इस चीज़ का भी मार्केट कैप आकलन किया जाता है। कंपनी कोई सेल बाई होती है, जब कंपनियों का सेल बाई होता है तो वहाँ पर आकलन क्या हो रहा है इस चीज़ पर विशेष ध्यान दिया जाता है। सिर्फ पैसा नहीं, क्योंकि पैसा तो तुरंत सटक जाता है, लेकिन जब फिजिकल कुछ चीज़ें होती है कि इनका कंपनी का क्या हो रहा है और किस लिए मार्केट में फेमस है, उस चीज़ को कंपनी दूसरी कंपनियां जब ओवरहैंड कर लेती हैं, बाई कर लेती हैं, तो वो वही करते हैं और शायद पहले से भी अच्छा करते हैं। जैसे व्हाट्सएप बिका तो फेसबुक ने ख़रीदा, तो व्हाट्सएप जब चल रहा था तो नॉर्मली चल रहा था, थोड़ा सा उसको कोई मार्केट कैप नहीं था, लेकिन जैसे ही फेसबुक वालों ने ख़रीद लिया ये और बढ़ गया, ठीक है। फेसबुक ने भी अपना फेसबुक ही जो अभी चला रहे हैं ये भी किसी दूसरे का ही है, इन्होंने ख़रीदा। तो चलिए हम टेरा लूना पे बात करते हैं। सपोज that इसकी एक बिलियन सप्लाई है और इनका मार्केट कैप कंटिन्यू बढ़ रहा है, एक बिलियन, दो बिलियन, तीन बिलियन, चार बिलियन, पाँच बिलियन, इस तरह इनका मार्केट कैप बढ़ता हुआ चला जा रहा है। तब भाई क्या होता है कि जब किसी कंपनी का मार्केट कैप बढ़ता है तो कंपनियां अपने प्रसार के लिए, प्रचार प्रसार दोनों के लिए, यानी कि अपनी ग्रोथ के लिए कोई ना कोई और इनोवेटिव काम करती हैं। तो इनका अपना टेरा लूना का स्वैप है और इन्होंने अपना यू एफ डी लॉन्च किया। इनके व्यक्तिगत यू एफ डी जो है उसका नाम है यू एफ टी नाम है, ठीक है, टेरा लेना U F D T, Terra U F D. तो क्या हुआ कि जैसे जैसे इसका मार्केट कैप बढ़ेगा, डॉलर कंपनी के हाथ में आएगा, तो अब क्या होगा कि U F D, U F T की सप्लाई उसी तरीके से ये बढ़ाते चले गए। अब देखिए स्टेबल कॉइन जो होता है इसके पीछे एक फंड रखा जाता है, ये इसी को, इसी फंड को पेग फंड बोलते हैं। ये कैसे बोला जाता है हम बताने वाले हैं। मान लीजिए कि टेरा लूना पूरी तरीके से मार्केट में ट्रेड होने लगा, प्रचार हो गया, सब लोग जान गए, इनकी सर्विस अच्छी है, ब्लॉकचेन अच्छे हैं, ये चलने लगा। अब इनको यूएफडी की ज़रूरत पड़ी, यानी कि टोकन, स्टेबल टोकन का, वो भी टेरा लूना ओन कंपनी का चाहिए, दूसरे का नहीं। चाहते तो अपनी कंपनी में यूएफडी या U F T, U F D T, बुफ्ड कुछ भी यूज़ कर लेते, स्टेबल में बहुत सारे हैं, लेकिन नहीं, इनको तो अपना चाहिए था, ठीक है। चलो अपना कर लिया, मान लेते हैं चलो एक बिलियन की सप्लाई इन्होंने बना डाली। वैसे ये जो कॉइन होता है स्टेबल कॉइन, इसकी सप्लाई अनलिमिटेड होती है। क्यों होती है अनलिमिटेड? इसका बहुत बड़ा रीज़न होता है, क्योंकि कंपनी कितना ग्रोथ करेगी ये डिपेंड नहीं करता कि कंपनी इतना ही ग्रोथ करेगी। इसी वजह से क्योंकि स्टेबल प्राइस रखना है, मान लीजिए कि आज 2000 करोड़ है, 10,000 करोड़ है, 50,000 करोड़ है, कुछ भी हो, तो जैसे कंपनी ग्रो करती है उसी के अनुसार इसको बना दिया जाता है, ठीक है। जैसे आपने कोई छोटी सी दुकान अभी ओपन करी है तो क्या आप कैलकुलेशन कर सकते हो कि हम सिर्फ ज़िंदगी में इस दुकान से सिर्फ 5 लाख रुपए ही कमाएंगे? अरे भाई, हो सकता है 1 करोड़ कमा लो, हो सकता है दुकान और बढ़ जाए तो 50 करोड़ भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो वो जो मनी है अनलिमिटेड है, कुछ पता नहीं होता कितना बनेगा, ठीक है। इसी वजह से जो स्टेबल कॉइन होता है इसकी सप्लाई अनलिमिटेड होती है। ये पैसे पे डिपेंड करता है कितना पैसा आएगा और वही पैसा उतना टोकन जारी होगा और वो पैसा इसके पीछे बैंक में रख दिया जाएगा, ठीक है। चलिए, अब इन्होंने मान लीजिए कि पहले पहले इन्होंने 1 बिलियन यूएफटी बना डाला स्टेबल कॉइन। अब इसको मार्केट में देंगे कि हमारी इस यूएफटी लो और हमारी जो कंपनी की सर्विसें हैं, चाहे वो लूना सेल बाई हो, चाहे वो टेरा स्वैप हो, या लूना पर लूना ब्लॉकचेन पर बनने वाले सभी कॉइन की सेल बाई हो, तो जब U F T T, U F T लेकर आओगे तो हम ये सारी फैसिलिटी आपको देंगे। मान लीजिए कोई कॉइन बनवाने आया लूना के पास तो वो क्या पैसा लेके आएगा? जाहिर सी बात है वो कहीं से यूएफटी बाई करके आएगा और फिर उनको यूएफटी पकड़ाएगा। तो भाई पैसे आ गए, क्योंकि पहले कहीं ना कहीं यूएफटी बिका और यूएफटी जब मार्केट में सर्कुलेट होने लगा तो भाई यूएफटी है, ये फ्री में किसी को नहीं मिला है। जैसे बुफ्ट फ्री में किसी को नहीं मिलता, आ, भले वो बनाया जाता है लेकिन फ्री में नहीं मिलता, क्योंकि वो पैसे का टोकन है, रुपए का टोकन है, वो डॉलर का टोकन है वो, ठीक है, तो फ्री में नहीं मिलता। तो होता क्या है कि जितना भी कंपनी से ये यूएफटी जितना भी है ये रिलीज होगा, बाहर जाएगा, तो बाहर वाले लोग क्या देंगे? कोई यूएफडी देगा, कोई आईएनआर देगा, कोई यूएफडीटी देगा, कोई बीटीसी देगा, कोई इथेरियम देगा यूएफटी बाई करने के लिए, क्योंकि यूएफटी की नीड पड़ रही है लोगों को इनके कंपनी में इस्तेमाल करने के लिए। या अगर मार्केट का कोई यूज़र या कोई अदर कंपनी यूएफटी डिमांड कर रही है तो लोग क्या करेगा, ये सारा asset UF, UF dollar, INR, USDT, BTC, Ethereum सब दे करके यूएफटी बाई करेगा। अब बताइए ये सारे एसेट कहाँ गए? ये सारे एसेट गए इस, इस यूएफटी के पीछे सपोर्ट में। यानी कि अब होता क्या है कि अगर ये पैसे खर्च कर डाले जाएंगे तो जब जितना यूएफटी रिलीज हुआ मार्केट में चला गया, वो लोग जब कंपनी टेरा लूना के पास आएंगे यूएफटी लेके, तो अगर ये सारे पैसे खर्च हो गए तो अब बताइए ये कहाँ से दे पाएगा? नहीं दे पाएगा, भड़बड़ा के गिर जाएगा इसका रेट। सौ अस्सी रुपये चल रहा है, एक रुपये आ जाएगा, क्योंकि पैसे ही नहीं है। तो यही पैसे को, ये पैसा जो दिया जाता है यूएफटी के बदले में इसको रखा जा, यूएफटी मार्केट में चला गया और जितना यूएफटी मार्केट में गया उतना पैसा भी तो आया है, पैसा भी तो आया है, तो इसके पीछे रखना पड़ेगा। और एक बात ध्यान दीजिए कि जो बैंक में फंड रखा जाता है इसको बैकअप फंड या पेग फंड बोलते हैं, पेग इसी का नाम है, ठीक है।
तो पेग फंड हमेशा स्टेबल मनी में रखा जाता है। अब बताइए कि अगर बीटीसी पेग फंड में रख ली जाएगा तो क्या सही है? नहीं सही है, क्योंकि बीटीसी का रेट बदलते रहते हैं। पेग फंड में यहाँ पे नहीं रख सकते हम। इथेरियम को रख सकते हैं पेग फंड में? नहीं रख सकते। आईएनआर को रख सकते हैं? यस, आईएनआर को रख सकते हैं, लेकिन आईएनआर भी थोड़ा बहुत डॉलर की अपेक्षा गिरता बढ़ता रहता है। कभी अस्सी रुपये है, कभी यहाँ तो अभी क्रिप्टो में अस्सी रुपये अठासी रुपये चल जाता है, लेकिन वास्तविकता में देखा जाए तो शायद अभी छिहत्तर रुपये, अस्सी रुपये, छिहत्तर रुपये ऐसे चलता है। तो यूएफडी रख सकते हैं, जो भी स्टेबल मनी यूएफडीटी रख सकते हैं पेग फंड में। बीटीसी, इथेरियम, लूना, बीएनबी, कोई भी क्रिप्टो करेंसी पेग फंड में नहीं रखा जा सकता, क्योंकि मार्केट डंप हुई। क्यों क्यों नहीं रखा जा सकता? क्योंकि अगर मार्केट डंप हुई तो इनके सबके भाव गिर जाएंगे और सारे लोग यूएफटी कंपनी के पास लेके आएंगे कैश करने के लिए। तो जब सबके भाव गिरे हैं तो ये पैसा नहीं दे पाएगा। अब पेग फंड में यूएफडीटी, आईएनआर या यूएफ डॉलर रखना पड़ेगा, कुछ भी स्टेबल रख सकते हैं जो कि ट्रेडिंग से कोई मतलब ना हो। इसको फिएट करेंसी बोलते हैं। जो पेग फंड में रखा जाता है हमेशा फिएट करेंसी में रखा जाता है, ठीक है। तो इनका क्या हुआ कि ये, ये पैसे जो यूएफटी मार्केट में सप्लाई करके ये जो पैसा इन्होंने इकट्ठा किया, ये सारे पैसे इन्होंने पता नहीं कहाँ खर्च कर डाला। शायद अपनी अय्याशी में खर्च किए, मैं नहीं बोल सकता। डेवलपिंग कंपनी के ग्रोथ में खर्च किए, मैं नहीं जानता। या टेरा लूना को ही पंप करने में खर्च कर डाले, ये भी हो सकता है। अब देखिए ये जो ये ग्राफ है यूएफटी बनाम टेरा लूना, ये आपस में कैसे चलते हैं। अब इसकी मार्केट कैप बढ़ी तो टूरल, टेरा लूना कंपनी का पूरा ग्रोथ हुआ, उतना टेरा लूना बना दिए। बोले हमारे पास सौ करोड़ या एक हज़ार करोड़ का पोर्टफोलियो हो गया, तो इतने के यूएफडी बना दिए, यूएफटी बना दिए और मार्केट में देने लगे और मार्केट से फंड मिलने लगा। ऐसा नहीं कि फ्री इन्होंने दिया, फ्री नहीं दिया है, सारे फंड इन्होंने कलेक्शन किए इसके पीछे, लेकिन वो पैसे इन्होंने खर्च कर डाले। कैसे, अभी और एग्जांपल देता हूँ। तो हुआ क्या, अब ये क्या कर रहे हैं कि अब इनके पास बैंक में पेग फंड नहीं है और अब क्या कर रहे हैं कि इसकी सप्लाई बढ़ा बढ़ा के बेच बेच के बोल रहे हैं कि हम डॉलर इकट्ठा करेंगे और यूएफटी जो लेके आ रहा है उसको हम इसको देंगे, तब हम इस, इसका जो है प्राइस हम एक डॉलर रख पाएंगे। जबकि ऐसा इन्होंने कर नहीं पाया, इसकी सप्लाई बढ़ा दिए। कितना बढ़ा दिए, चलिए आगे हम दिखाते हैं आपको। देखिए आगे आप इसको देख लीजिए, आगे इसको देख लीजिए, इन्होंने कितना नेक्स्ट कर दिया, नेक्स्ट सप्लाई बढ़ाते बढ़ाते पहले इन्होंने साजिश के तहत गेम किया है, एक्सचेंजों को सबको पता हो गया था लेकिन किसी ने बताया नहीं। इन्होंने पहले तो एक दो बिलियन ही सप्लाई करी, अभी चौदह सौ पचहत्तर यानी कि लगभग पौने पंद्रह सौ, चौदह सौ पचहत्तर बिलियन कर दिया। मतलब अब चार पाँच छः सात आठ नौ जीरो लग कर बताइए चौंसठ डॉलर सत्तर अस्सी से डंप हुआ तो चौंसठ आया, चौंसठ से डॉलर से डंप हुआ तो चालीस डॉलर आया, चालीस से डंप हुआ तो बीस डॉलर आया, बीस डॉलर से डंप हुआ तो बारह डॉलर आया, बारह से डंप हुआ तो सात डॉलर आया, सात डॉलर से डंप हुआ तो एक डॉलर आया। अच्छा, जितना डंप हो रहा था लोग बाई करते जा रहे थे और लोगों के पैसे फंसते जा रहे थे। अब ये सारे पैसे ऐसा नहीं था कि हवा में गायब हो रहा था, सारा पैसा कंपनियों के हाथ में जा रहा था। लेकिन अब देखिए यहाँ पर किसी भी एक्सचेंज ने बोला नहीं। क्यों नहीं बोला? क्योंकि सब पीछे से उनको पेग फंड पकड़ा दिया गया है, एक एक गिलास भर भर के पेग बना के दे दिया गया है कि भैया तुम कुछ बोलना मत। ये हकीकत है, कहीं ना कहीं हमारे पास कोई इसका एविडेंस नहीं है, क्योंकि एविडेंस आप ऐसा समझ सकते हो, कुछ चीज़ें साफ-साफ दिख जाती है। जैसे पानी अगर गंदा है तो जाहिर सी बात है वो पारदर्शी नहीं दिखेगा, धूमिल दिखेगा। अब अगर धूमिल पानी है या आ, कीचड़ टाइप पानी है तो क्या आप उसको गारंटी दे सकते हो कि ये शुद्ध है, ट्रांसपेरेंट दिख तो रहा है, मेरे को दिख रहा है, तेरे को क्यों नहीं दिख रहा है? तो ये कैसे पॉसिबल है? पानी अगर गंदा है तो गंदा है, उसको प्रूफ की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर कभी-कभी होता है कि पानी ट्रांसपेरेंट होता है फिर भी गंदा होता है, उसमें जहर हो सकता है मिला हो, यानी को पीने के काबिल नहीं, ये भी हो सकता है। वही हुआ टेरा लूना में कि जहर पीछे से घोल रहे थे, किसी को पता नहीं चला, लगा कि ट्रांसपेरेंट एकदम पानी जैसा काम इनका ट्रांसपेरेंट पारदर्शी है, लेकिन था नहीं एक्चुअल में, क्योंकि इन्होंने अय्याशी करी, सारे पैसे इन्होंने खा डाले जितने लोगों के पैसे थे, क्योंकि पेग में रखा ही नहीं। अब पेग फंड अभी हम आईएनआर के रिलेशन में बताएंगे तो और अच्छे समझ में आएगा। तो हुआ क्या कि डॉलर इन्होंने इकट्ठा करते चले गए, सप्लाई बढ़ाते गए, इसको बोलते हैं मिंट। मिंट कर रहे थे, मिंट कर रहे थे सिर्फ आ, क्या नाम है, यूएफटी को कंट्रोल करने के लिए। देखो बहाना देखो इनका, चाहते तो ब्लॉकचेन पूरा बंद कर देते, जितने एक्सचेंज पे कॉइन थे सिर्फ उतने ही रह जाते तो कंट्रोल किया जा सकता था। एक्सचेंज वाले ट्रेडिंग ऑफ कर देते तुरंत, सबसे अच्छा था। लोगों के जो चालीस डॉलर, बीस डॉलर, पंद्रह डॉलर, दस डॉलर, पाँच डॉलर, आठ डॉलर, छः डॉलर, तीन डॉलर, दो डॉलर, एक डॉलर, हाफ डॉलर, जितना बाई किया सबके फंड जीरो हो गए। चा अभी तो चार पाँच जीरो लग के बिक रहा है बाइनेंस में देखा, और मार्जिन वगैरह से हट हटाया जा चुका है, ठीक है। अब यूएफटी, यूएफटी का प्राइस अभी तक पॉइंट सिक्स डॉलर यानी लगभग हाफ डॉलर चल रहा था। लेकिन बताइए जब इन्होंने इतना बेचा, इतना डॉलर इकट्ठा किया, तो यूएफटी को अभी भी कंट्रोल क्यों नहीं कर पाए? कहने का मतलब है कि अगर इसमें यानी कि टेरा लूना को बेचा, डॉलर इकट्ठा किया या कुछ भी क्रिप्टो एसेट इकट्ठा किया, अब जो यूएफटी बेचने वाले आ रहे हैं तो क्या करना चाहिए, उसी पैसे का यूएफटी को सपोर्ट देना चाहिए, लेकिन उन्होंने नहीं दिया, अंत में गिरा दिया, इसको भी ला दिए, कितना ला दिए, नौ आठ बहत्तर, लगभग सात रुपये के आसपास ला दिए, यानी कि अस्सी रुपये का कॉइन सात रुपये ला दिए। मतलब ये भी अभी जीरो होने वाला है, शायद एक रुपये शाम तक या रात तक आ जाएगा। आज तेरह मई हो चुका है, ठीक है, हाँ बारह मई, ये दस मई से कहानी चल रही है, ग्यारह मई, बारह मई, तेरह मई, ग्यारह बारह से ज़्यादा गंभीर सीरियस पकड़ लिया। अब चलिए चलते हैं यहाँ पे इंडियन एक्सचेंज, इंडियन एक्सचेंज पर चलते हैं।
इंडियन Exchange में क्या होता है, जब कोई बंदा आईएनआर डिपॉजिट करता है तो आईएनआर एक डमी उनके Exchange में, उनके अकाउंट में दिखा दिया जाता है और आईएनआर पे एक फंड, वो जो पैसा आप भेजते हो वो बैंक में चला जाता है, वो बैंक में रखा रहता है, वही पे एक फंड होता है। फिर क्या होगा कि जैसे मान लीजिए अब यहाँ पर Exchange वाले चाहे तो घमंचा कर सकते हैं। कैसे? क्योंकि लोगों का पैसा बैंक में रखा हुआ है और जितना पैसा बैंक में रखा हुआ है इतना ही डिजिट, डमी डिजिट Exchange पे देना है ट्रेड करने के लिए। अब Exchange वाले चाहे तो डमी डिजिट अपना पैसा ऐड करके ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन होगा क्या कि ट्रेडिंग ऊपर नीचे दोनों होती है। क्या पता कि लोगों के पास भर भर के प्रॉफिट में आ गए, आईएनआर सबके पास डमी ढेर ढेर सारा हो गया, तो क्या होगा कि यहाँ पर आईएनआर लोगों के पास Exchange पे ढेर सारा आ जाएगा, लेकिन बैंक में पेग फंड थोड़ा ही रहेगा। मान लीजिए पचास करोड़ यहाँ पर पैसा बैंक में रखा हुआ है Exchange के बैंक में, यानी पेग फंड पचास करोड़ है, लेकिन यहाँ पर अगर डमी डिजिट ऐड करके, डमी डिजिट तो होता है लेकिन पेग फंड से ज़्यादा नहीं नहीं कर सकते, बराबर ही करना पड़ेगा उनको, ठीक है, बराबर ही करना पड़ेगा, क्योंकि Exchange में एक ए का पैसा बी को गया, बी का पैसा सी को गया, सी का पैसा डी को गया, इस तरह से वो घूमता रहता है, लेकिन वो एक्चुअल में कभी ज़्यादा नहीं होता, सिर्फ पेग फंड के बराबर में ही आईएनआर रहता है। अगर गलती से डमी डिजिट और ऐड कर दें, पेग फंड से ज़्यादा का ऐड कर देंगे और लोगों ने उस पैसे को इधर उधर करके कमा लिया, तो फिर मान लीजिए कि यहाँ पर एक करोड़ डिजिट हो गया और बैंक में पचासी करोड़ है, सॉरी यहाँ पर एक बिलियन हो गया, बैंक में पचासी करोड़ है, सौ करोड़ इधर हो गया, इधर पचास करोड़ है, तो कैसे बराबरी होगा? किसी को विड्रॉल ही नहीं दे पाएंगे, दिवालिया घोषित हो जाएंगे। तो peg fund peg fund BTC में नहीं रख सकते, इथेरियम में नहीं रख सकते, क्योंकि लाइव रेट के अनुसार बदल जाएगा। अब लोगों का तो आईएनआर विड्रॉल कभी भी लगा सकता है Exchange से, ठीक है, जैसे आईएनआर विड्रॉल लगाता है तो आप भी लगाते हो, तो आपको क्या करता है, उसी पेग फंड से बैंक से तुरंत उतने आईएनआर निकल जाते हैं। सपोज that अगर यहाँ पे पेग फंड में अगर बीटीसी, इथेरियम, बीएनबी रखा होता तो, क्योंकि मार्केट के भाव के अनुसार ये बदल जाते हैं, तो भाई बदलने वाले चीज़ को पेग फंड में नहीं रख सकते, ठीक है, ये इतनी कहानी हुई। तो पेग फंड में क्या क्या रख सकते हैं, यूएफडी रख सकते हैं, ये बदलेगा नहीं, एक ही dollar, USDT, PAX, euro, INR, rouble को रूबल, यानी ये सब डमी डमी रहेगा, लेकिन ये सब बैंक में रहेगा। मतलब मैंने जैसे Exchange खोला तो मेरे बैंक में ये सारे आ, मैं इंडिया से हूँ तो आईएनआर मेरे बैंक में उतना रखा जाएगा जितना कि मैं Exchange पे Exchange पे लोगों को दूंगा ट्रेड करने के लिए। ज़्यादा नहीं दे सकता, रहेगा डमी लेकिन ज़्यादा नहीं दे सकता, एक तिनका भी ज़्यादा नहीं दे सकता। अगर मान लीजिए मैंने दस डमी दस रुपये डमी ऐड कर दिया और दस लोगों ने एक एक रुपये उसको कमा लिया, तो सबका पैसा यहाँ पे बढ़ जाएगा और हमारे पास बैंक में तो बढ़ेगा नहीं, तो हम विड्रॉल दे ही नहीं पाएंगे, यहीं पर फेल हो जाएंगे। तो इंडिया में काफ़ी ऐसा होता है।
ये चीज़ जल्दी पकड़ में नहीं आती, लेकिन डंप मार्केट में पकड़ में आ जाती है। तो क्या हुआ कि लूना के साथ वही हो गया, लूना के साथ वही हुआ भैया कि डंप मार्केट में कुछ बड़े बड़े व्हेल से राय बना लिए। भाई देखो व्हेल से तो हमेशा एक्टिव होते हैं और कोई लूना के लिए जानबूझ के उन्होंने राय नहीं बनाई होगी, वो हर जगह व्हेल एक्टिव होते हैं, चाहे बीटीसी में एक्टिव हो, चाहे बीएनबी में एक्टिव हो, चाहे सोल कॉइन में एक्टिव हो, व्हेल तो हर जगह एक्टिव होते हैं। लेकिन जहाँ जो वल्नरेबल है वहाँ पर ज़्यादा असरकारक हो गया, तो टेरा और यूएफटी को बेचने लगे और क्या किया टेरा कंपनी ने ये सारे पैसे जो पहले से इकट्ठा किए थे यूएफटी मार्केट में दिया तो ये सारे इकट्ठे हुए। लेकिन बाद में क्या हुआ कि इन लोगों ने इसको पैसे को दुरुपयोग किया, पता नहीं कहाँ खर्च कर डाला। और बाद में फ़िलहाल हम वीडियो को एंड करते हैं और इस चैप्टर को एंड करते हैं। आप लोग काफ़ी समझ चुके होंगे कि जो पेग फंड होता है इसका क्या चक्कर है, कैसे कंपनियां। अभी चलिए अगर मान लीजिए हम बीएनबी की बात करते हैं, बीएनबी बीएनबी जैसे अभी मार्केट में चल रहा है, तो बीएनबी के पीछे जो एसेट है, तो बीएनबी तो भैया ट्रेडेबल है, वो स्टेबल मनी तो है नहीं, तो बीएनबी के पीछे पेग फंड रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन बुफ्ड है स्टेबल, तो बुफ्ड के पीछे रखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए सीजेड ने, बाइनेंस के ओनर ने मार्केट में एक हज़ार करोड़ डॉलर बुफ्ड सर्कुलेट कर दिया, तो भैया एक हज़ार करोड़ डॉलर ज़्यादा हो रहा है क्या? तो इतना पैसा यानी कि डॉलर में, यूएफ डॉलर में बुफ्ड के पीछे रखना पड़ेगा। अगर नहीं रखते, अगर नहीं रखते तो फिर अचानक से मार्केट क्रैश करी या आ, कोई कोरोना आ गया, कोई आपदा आ गई, सारे लोग बुफ्ड ला ला के कैश करेंगे तो बाइनेंस वाला कभी दे नहीं पाएगा, फंड रखना पड़ेगा। और ध्यान दीजिए स्टेबल मनी रखना पड़ेगा, कुछ भी रख सकते हैं लेकिन आ, ये फ्लक्चुएट करेंसी नहीं रख सकते, इथेरियम, बीटीसी कुछ ये सब नहीं रख सकते, क्योंकि अगर मार्केट डंप करा तो उनके रेट तो वन थर्ड हो जाएंगे, वन फोर्थ हो जाएंगे, तो देना तो पैसा पूरा है, तो वहाँ पर स्टेबल मनी रखना होगा। और जो फियाट करेंसी होती है, फियाट मतलब जो गवर्नमेंट ऑथराइज मनी होती है उसको रखना पड़ेगा, क्योंकि वो सुबह शाम बदलती नहीं है, दूसरे वाले तो बदल जाते हैं। अच्छा, फियाट करेंसी बदलती है तो थोड़ा बहुत परिवर्तन होता है, जैसे दो हज़ार दस बारह में अगर देखा जाए तो ये अट्ठावन रुपये, साठ रुपये, बासठ रुपये चलता था, आज सत्तर रुपये, सतहत्तर रुपये फियाट चल रहा है, ठीक है, I N R की बात कर रहे हैं, तो ये चक्कर है। तो इसी में लूना पिस गया। अब मैं ओवर ओवरऑल ये बोलूँगा कि लूना जैसे कोई भी क्रिप्टो करेंसी अगर गिरना स्टार्ट हो तो कभी भी उसमें एंट्री मत लेना, क्योंकि पीछे से वल्नरेबल हो चुकी है, वो कितना क्या करेंगे कुछ भी कहा नहीं जा सकता। तो फ्रेंड्स उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। आगे आने वाले समय में हम कोशिश करेंगे आपको बेहतर कंटेंट दे पाएंगे, और चैनल से जुड़े रहिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर करके रखिए। और जितने भी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हैं अर्निंग से रिलेटेड या फिर कोई इंडस्ट्री है, चाहे आपका स्टॉक मार्केट हो, चाहे आपका ये क्रिप्टो मार्केट हो, कहीं भी अगर कोई पेचीदा क्वेश्चन है तो इस बारे में हम सरल भाषा में वीडियो लाने का कोशिश करेंगे और आप लोग चैनल पे बने रहिए। Thank you.